शनि के प्रकोप से अपने भक्तों को बचाने वाले बाबा खुद परेशानी में, मुश्किलों में फंसते नजर आ रहे हैं। लेकिन ये मामला सिर्फ एक दाती महाराज का नहीं है, ऐसे कई बाबा हैं जो Bharat में अपनी दुकान धड़ल्ले से चला रहे हैं और उसके बाद लोगों की आस्था के साथ होता है सबसे बड़ा खिलवाड़। लेकिन कैसे लोग ऐसे बाबाओं के चंगुल में फंसते नजर आते हैं, ये समझने की कोशिश करेंगे। न्यूज रूम से हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले सबसे बड़ा सवाल आप ही से है कि ऐसे बाबाओं की दुकान 21वीं सदी के Bharat में क्यों चल रही है?
एक्चुअल में ऐसा होता है कविता कि बहुत सारे लोगों की अपनी अपनी प्रॉब्लम्स होती हैं लाइफ में। आजकल इतना लाइफ का पेस बढ़ गया है, मेट्रोज़ में लोग रह रहे हैं, तमाम सारी की प्रॉब्लम्स आती हैं, तो लोगों को लगता है कि हमको इसकी रेमेडी इमीडिएट कहाँ मिलेगी, तो उनको लगता है चलो ये कुछ चीज़ें हैं जो रिलीजियस, और इंडिया एक ऐसी लैंड है जिसमें बहुत सारे लोग रिलीजियस माइंडेड होते हैं, तो उनको लगता है हम किसी ऐसे बाबा के पास जाएँ।
और कहा भी तो यही जाता है कि आस्था और अंधविश्वास में बहुत बारीक सी लकीर होती है और वही समझने की जरूरत होती है, लेकिन मजबूरी का इस कदर फायदा उठाना।
तो होता ये कि लोग उस लकीर को क्रॉस कर जाते हैं। लोगों को ये नहीं समझ में आता कि हम इसके पास जा रहे हैं तो एक लिमिट तक जाएं और उसके बाद अगर हमको रेमेडी नहीं मिल रही है तो ठीक है, हमने अपना एक किया, बाकी पूजा पाठ इनके लिए घर भी होता है। लेकिन लोग जब उससे आगे की चीज़ जाने लगते हैं, लोगों को ट्रस्ट उसमें आने लगता है, तो फिर ये बाबा अपना खेल करना शुरू कर देते हैं।
खेल करते हैं और इस तरह का आशीष खेल करते हैं कि सिर्फ मजबूरी का फायदा नहीं उठाते हैं, इज्जत के साथ खिलवाड़ भी होता है, इस तरह के इल्जाम भी लगते हैं।
देखिए, जाहिर तौर पर सबसे पहले समझना पड़ेगा जो अंधविश्वास है वो एक नशे की तरह है। अगर एक बार उस नशे की आदत लग जाती है किसी को तो फिर हमेशा उसके पास जाता है। जस्ट सपोज करिए कविता जी, आप किसी के पास जाती हैं, किसी बाबा के पास जाती हैं, उससे आपको फ़ायदा मिलता है। आप ये बात आकर चार लोगों में चर्चा करती हैं, भले ही वो चार लोग उस बाबा से वाकिफ ना हो, लेकिन वो वहाँ जाते हैं, उनमें से हो सकता है किसी को रिलीफ मिल जाती है और उसके बाद धीरे-धीरे जो इनकी दुकानदारी होती है वो चलने लगती है। और भले ही उन पर आरोप लगे, अगर आज वो जेल में हैं, कल वो जेल से बाहर आएंगे तो आप देखिएगा चार साल या पाँच साल बाद उनके पास भक्त जुड़ेंगे। इस मामले में सबसे अहम है कि आजकल के जो बाबा हैं, चाहे वो बाबा राम रहीम हो, चाहे वो बाबा आसाराम हो, इनके खिलाफ जो केसेस थे वो बहुत लंबे समय के बाद प्रकाश में आए। उसके
दाती महाराज के मामले में भी हम देख रहे हैं दो साल बाद पीड़िता सामने आती है, मजबूरी होती है, डर होता है, खौफ होता है, लेकिन जब इस तरह का मामला इतने टाइम बाद बाहर आता है तो आपको लगता है केस भी कमजोर पड़ता है। आप तो कोर्ट कवर करते हैं।
देखिए, ऐसे मामले में सबसे पहले आपको डिले कंडोन करना पड़ता है। आपको बताना पड़ता है कि जो आपने एफआईआर या कंप्लेन दी है कि उस देरी के पीछे वजह क्या है। अगर दाती महाराज के केस में अगर आप पीड़िता के बयान को देखें तो पीड़िता ने साफ तौर पर लिखा है कि दाती महाराज बेहद पावरफुल व्यक्ति थे और मैं घुट-घुट के जी रही थी, जो मेरे साथ हुआ मैं नहीं चाहती थी कि किसी और के साथ हो। यही वजह है कि मैं खुलकर सामने आई हूँ। कल जो उसने एक सौ चौंसठ का अपना बयान मजिस्ट्रेट के सामने दर्ज कराया, उसमें भी उसने यही बात बोला कि मैं जो अपना स्टेटमेंट है उस पर कायम हूं और मैं इंसाफ के लिए लड़ूंगी।
राम रहीम के केस में एक गुमनाम चिट्ठी थी, प्रधानमंत्री के पास जाती है और उसके बाद सीबीआई का इंक्वायरी होती है और आज राम रहीम जेल के भीतर है। आसाराम के केस में भी बहुत सालों के बाद मामला निकल कर आया, लेकिन आज वो ट्रायल को उन्होंने फेस किया और उसके बाद वो कन्विक्टेड हैं, वो जेल में।
लेकिन आशीष, वजह क्या है? वजह पॉलिटिकल कनेक्शंस ना माने जाए, क्योंकि राजनीतिक तौर पर इतने जबरदस्त जुड़ाव होते हैं, रिश्ते होते हैं कि उसका भी डर कहीं ना कहीं लोगों के बीच होता है।
देखिए, इस बात को समझना पड़ेगा कि जो विक्टिम को ये निशाना बनाते हैं वो विक्टिम या तो आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर होती है, पारिवारिक पृष्ठभूमि बेहद कमज़ोर होती है, वो पूरी तरीके से इन पे डिपेंडेंट होती है, तो ये बेहद ईजिली तौर पर इनको ये अपना शिकार बना लेते हैं जो इस तरह के बाबा होते हैं, क्योंकि वो हर चीज़ से वाकिफ़ होते हैं। आपने कभी ऐसा नहीं देखा होगा कि किसी हाई प्रोफाइल महिला के साथ किसी बाबा ने कोई छेड़छाड़ या अश्लील हरकत की होगी। आपने हमेशा देखा होगा कि किसी बच्ची जो आश्रम में रहती थी, जिसके परिवार वालों ने बाबा पे भरोसा जताया और उसे वहाँ छोड़ दिया, और उसके बाद बाबा ने पढ़ाई से लिखाई सब उसकी कराई, उसके बाद उसके साथ ये हरकत करते हैं। तो ये अच्छी तरह समझते हैं कि हमें शिकार किसको बनाना है। लेकिन अब लोगों को भी समझना है कि क्या वाकई हमें इन अंधविश्वासी बाबाओं के पास जाकर शिकार बनना है या वक्त है कि अपनी आंखें खोले और जो ये अफीम का नशा है उससे बाहर निकले।
बिल्कुल, उस नशे से बाहर निकलना बहुत जरूरी है। क्राइम टीम से मनोज हमारे साथ मौजूद है। हर दिन इस तरह की खबरें सामने आती हैं, आप तो उन खबरों का जिक्र भी करते हैं, उन अपने शो में भी आप जगह देते हैं, लेकिन मनोज ऐसा क्यों होता है, बार बार इस तरह की खबरें सामने आती हैं, लोगों की आंखें खुलती क्यों नहीं है? क्या और जागरूक होने की जरूरत है, कुछ और ऐसे बाबाओं को सामने आने की जरूरत है और उसके बाद ही पूरे देश की आंख खुल जाएगी?
बिल्कुल देखिए, एक बड़ा अंधविश्वास है जिसकी वजह से लगातार इस तरह की चीज़ें हो रही हैं और बाबा का खुलासा हो रहा है।
जी
इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जो बच्चियाँ शिकार होती हैं या जो लड़कियाँ अब तक सामने आई हैं, जो शिकार हुई हैं, उनके अंदर एक अंधविश्वास को ज़्यादा घुसा दिया गया। जैसे कि जैसा जैसे कि
मनोज, हैरानी, बहुत बहुत अहम बात आप बोल रहे हैं, क्योंकि कई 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 बच्चियां ऐसी हैं जिनके माँ बाप ने उनको ढकेला, उन्होंने जाके बताया कि बाबा ऐसा करते हैं, लेकिन माँ बाप को इस पर भी विश्वास नहीं हुआ। कितनी जबरदस्त वो अंधविश्वास की का पर्दा था।
बिल्कुल बिल्कुल देखिए, जब आसाराम को भी हमने अच्छे से कवर किया करीब डेढ़ साल दो साल तक लगातार, उसमें जो बच्ची सामने आई थी उस तरह की और भी बच्चियाँ रही हैं। उसका रीज़न सबसे बड़ा ये है कि जब पेरेंट्स लगातार उनको बचपन से, शुरुआती दिनों से जब वो अपने पेरेंट्स के साथ बाबाओं के पास जाते हैं, उनको बताया जाता है कि यही आपके सब कुछ है, इन्हीं की आप then है, इन्हीं के आशीर्वाद से आज हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। उस बच्चे के अंदर, उन बच्चों के अंदर शुरुआत से ही ये रहता है कि नहीं, यही बाबा हमारे सब कुछ है और इन्हीं की, उन्हीं की ये हम then है, तो बाबा जो कर रहे हैं वो सब सही है। फिर चाहे वो उनके साथ अश्लील हरकत करें, चाहे उनके साथ कुछ गलत करें, तो वो सब कुछ समझते हुए भी उनको खामोश रहना पड़ता है।
बच्चियों का बलात्कार हो रहा है। राम रहीम के मामले में हमने देखा लोगों की जमीन पर कब्जा किया जाता था, इस तरीके से कंडीशनिंग हो जाती थी, लोग खुद अपनी अपनी प्रॉपर्टी, अपना पैसा इनके नाम कर देते थे।
ये वही रीज़न है ना कि आपको एक, आपको अंधा विश्वास है उस बाबा पर, उनको आपको लगता है कि वही सब कुछ है आपके लिए, उनसे अलग आपकी दुनिया है ही नहीं। जो पूरी दुनिया है, वो एक अलग दुनिया से कटे हुए हैं। आप किसी भी केस में देखिए, आसाराम में देखिए, राम रहीम में देखिए, इनका जो आश्रम बनाया, बड़ा आश्रम होगा, कई एकड़ में फैला होगा, और ये जो गलत काम हुए हैं वो उसी के अंदर हुए हैं। क्योंकि जो बच्चियां हैं वो अंदर रहती हैं, वो शिष्या हैं, उनको बाहर की चीज़ें नहीं पता होती, और उनके लिए जो बाबा हैं वो तब तक एक बाबा हैं जब तक उनके साथ गलत नहीं हुआ। जब गलत होता तो उनको लगता कि नहीं, एक ये राक्षस रूपी है, एक बड़ा क्रिमिनल है, एक खतरनाक है, और उसके खिलाफ जाना आपके लिए बड़ी दिक्कतें कर देगा, इसलिए वो सामने आने से बचती हैं स्टार्टिंग में। लेकिन जब एक अंदर से उनको लगता है कि नहीं, बहुत गलत हुआ मेरे साथ में और किसी और के साथ ना हो, तब उनको सामने आना पड़ता है और तब आके वो अपनी बात रखती हैं, और उसके बाद इस तरह के बाबा का जो है वो खुलासा होता है।
बिल्कुल खुलासा होता है। अय्याशी के कई अड्डों को हमने आइडेंटिफाई भी किया है सुधीर India news पर, लेकिन बड़ा सवाल यही उठता है कि जब इस तरह के मामले सामने आते हैं तो वो बाबा जो वाकई अपने धर्म का प्रचार कर रहे हैं, जो आपको अच्छे रास्ते पर चलने की नसीहत देते हैं, उनकी इमेज को आपको लगता है कहीं ना कहीं झटका जरूर पहुंचता है?
देखिए, उनकी इमेज को तो झटका पहुंचता जो है वो एक अलग विषय है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो झटका पहुंचता है वो आस्था को पहुंचता है और धर्म को पहुंचता है।
बिल्कुल।
ये जो बाबा होते हैं, ये इन बाबा के लाखों फॉलोवर्स होते हैं। वो फॉलोवर्स से धीरे धीरे वो और बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। और जब भी ऐसा कोई मामला आता है तो सबसे पहला हमला कहाँ होता है? उस धर्म पे होता है जिस धर्म से ये बाबा जुड़ा हुआ है।
बिल्कुल।
हमने पुराने केसेस भी देखे, अभी का केस है ये जांच में भी क्या सही है क्या गलत है पता चलेगा। लेकिन जो मेरा निजी अनुभव है, अपने काम के सिलसिले में मैंने कई बाबाओं के साथ काम किया। कुछ बहुत विद्वान होते हैं, बहुत पढ़े लिखे हैं और वो लोगों की सही में सेवा करना चाहते हैं और कर भी रहे हैं। लेकिन कई बार ऐसे बाबा भी टकराते हैं और जान मिलते हैं जो बाबा सिर्फ अंधविश्वास फैला रहे हैं, या जो बाबा ऐसे हैं जिनका मकसद कुछ और है, वो कर कुछ और रहे हैं, पर्दे के आगे कुछ और हैं, पर्दे के पीछे कुछ और हैं। और मैंने एक चीज़ ये भी एनालाइज की कि ये जो बाबा होते हैं ये एक वैग- मनोवैज्ञानिक की तरह होते हैं। ये क्या होता है कि कोई इनके पास पहुंचता है तो वो उनके लिए एक पेशेंट होता है, वो उसकी साइकी पढ़ लेते हैं कि इसके साथ कोई प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम का अगर ये सॉल्यूशन इसको बताया जाए तो अच्छा होगा। जैसे कि किसी की लाइफ में अगर कोई प्रॉब्लम है और अगर उसको उसका मनचाहा सॉल्यूशन बताया जाए तो उसको लगता है कि सामने वाला सही है और उसको उसमें एक भगवान रूपी कुछ अवतार टाइप कुछ दिखने लगता है, उम्मीद दे देते
या मुझे लगता है कि उम्मीद दे देते हैं कम से कम कि आप 40 दिन इंतजार करिए, ये खाइए और आप ठीक हो जाएंगे, या ये ये भभूति आप लगाइए।
एक दो चीज़ें हैं, एक तो उम्मीद देते हैं और दूसरा क्या है कि इन लोगों का ऑरा बहुत बड़ा हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल कि जहां इनकी एंट्री होगी वहां पर आप कभी देखिए भक्त ऐसे लाइन से खड़े होंगे, बड़े-बड़े घंटे घड़ियाल बज रहे होंगे, एक म्यूज़िक पीछे से बज रही होगी, अब तो और ज़्यादा म्यूज़िक भी अच्छी हो गई। और एक साइकोलॉजिकली उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं, अपना एक ऐसा ऑरा क्रिएट करते हैं जैसे कि मैं कोई अवतार हूँ और मैं जो कर रहा हूँ वो हाँ अवतार हैं।
वो तो दावा भी करते हैं कि वो अवतारी हैं।
और तो लोग जो एक तो आदमी पहले ही दुखी है अपने किसी प्रॉब्लम से, फिर वो आके देखता है अरे एक ऐसा इंसान आया है जो इंसान एकदम भगवान के अवतार की तरह मेरे सामने आ रहा है, उसके भक्त पीछे चल रहे हैं और वो आके बैठ रहा है, तो वो गिरे जा रहे हैं लोग उससे मिलने के लिए, उसे देखने के लिए। तो वो जो एक ऑरा क्रिएट करता है, एक आदमी की उम्मीद होती है, वो दोनों मिल के वो आदमी सही कहे गलत करे कुछ कहे, वो एकदम उसके आगे नतमस्तक हो जाते हैं। और इसका सबसे ज़्यादा नुकसान अगर किसी को होता है तो वो धर्म को होता है।
तो उसी इंसान को होता है, तो होता ही है, धर्म को भी होता है।
उस इंसान को तो होता ही है, साथ में धर्म को होता है।
सोल्यूशन क्या है?
इसका एक सबसे बड़ा ये जो फैलाव है ना इन बाबाओं का, जो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। अब दाती महाराज को देखिए, करीब 22 साल के आसपास इनका करियर रहा है अभी तक। इन्होंने कई आश्रम अपने खड़े कर लिए, एक अपना जो लॉबी थी काफ़ी बड़ी बना ली, फॉलोवर्स काफ़ी ज़्यादा हुए। एक टाइम में ये करीब दिल्ली में जब आए थे तब चाय बेचा करते थे। उसके बाद इन्होंने अपना एक काम शुरू किया और भविष्यवाणी जो ज्योतिष सीखा, तो 98 की बात है।
यानी इन्हें एक्सपोजर मिला मीडिया के जरिए, उस एक्सपोजर का इन्होंने इस्तेमाल किया और इस्तेमाल करते करते आज लड़कियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये इल्जाम लग रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए जब 98 में इनके पास जब दिल्ली में विधानसभा चुनाव थे, उस वक्त एक कैंडिडेट थे जो गए थे इनके पास, उनके बारे में कुछ भविष्यवाणी की थी और हुआ भी वही। उसके बाद इनको एक्सपोजर मिला और उस जो नेता थे जो विधानसभा भी पहुंचे थे उस वक्त में, उन्होंने बाकायदा अपनी ज़मीन दी इनको और वहीं से एक्सपोजर मिला। और जितने भी आप बाबाओं को देखेंगे अभी तक, उनके पीछे कहीं ना कहीं पॉलिटिकल लोग रहे होंगे।
बिल्कुल इसी बात का जिक्र मैं आशीष के साथ भी कर रही थी कि जब जब आपको पॉलिटिकल एक्सपोजर मिलता है तो फिर उसका गलत इस्तेमाल, बेजा इस्तेमाल भी होता है, तो कहीं ना कहीं राजनेता भी इसके लिए जिम्मेदार हैं।
हाँ, एक चीज़ इस, हाँ, इसमें राजनेता भी जिम्मेदार हैं, इसमें कनेक्शन से ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, राजनेता होते हैं और कई चीज़ें हैं जब पैसा इन्वॉल्व है, ग्लैमर। एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो लोगों को देखनी चाहिए कि साईं हमेशा फ़कीर रहे, लेकिन उनके नाम पे दुकानें चली, ऐसे भगवानों के नाम पे चली। तो ये किसी धर्म में ये बचा नहीं है, सब धर्म में और सभी भगवानों के साथ उनके जो नाम पे आगे जिनको गॉडमैन बोलते हैं वो सब ऐसा करते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कविता जी कि लोगों को ये देखना चाहिए कि एकाएक कैसे हो रहा है कि वो आदमी पॉपुलराइज होता जा रहा है, ग्लैमराइज होता जा रहा है, उसकी प्रॉपर्टी बढ़ती जा रही है, उसके मंच बढ़ते जा रहे हैं और ग्लैमर आता जा रहा है उसके शोज में। तो फिर इससे ये
सुजीत कह रहे हैं उसमें ये है कि गवर्नमेंट को भी इन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए। जो सरकार होती है, जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन होता है, उनको भी इन चीज़ों में ध्यान रखना चाहिए कि अगर कोई इतनी जल्दी तेज़ी से पॉपुलराइज हो रहा है, उसका पैसा बढ़ रहा है, तो कहाँ से आ रहा है, क्या चीज़ें कहाँ आ रहा है, क्योंकि इतने बड़े आश्रम को चलाना, खाना खिलाना, सारी चीज़ें करना, उनमें बहुत इन्वेस्टमेंट लगता है, पैसा लगता है।
प्रशासन के नाक के नीचे इस तरह के अय्याशी के अड्डे कैसे फल फूल रहे हैं?
कैसे होते हैं, इन चीज़ों पर भी थोड़ा सा सरकार को ध्यान देना चाहिए।
बिल्कुल सरकार को ध्यान देना चाहिए, ऐसे बाबाओं को कैसे एक्सपोज करना चाहिए, ये तो हम अपनी जिम्मेदारी मानते हैं। मीडिया तो अपना धर्म निभा रहा है, लेकिन क्या आम आदमी अपने कर्तव्य को निभा रहा है? जब आप किसी बाबा के पास जाते हैं तो उम्मीद वो आपको घोल कर पानी में पिला सकता है, लेकिन करना आप ही को होगा और समझना भी आपको होगा कि कहीं आप अंधविश्वास को तो बढ़ा बढ़ावा नहीं दे रहे हैं, क्योंकि आस्था और अंधविश्वास बार बार हम यही कह रहे हैं, दोनों के बीच बहुत बारीक लकीर है और इसी से फैसला होता है इस तरह के मामलों के सामने आने का या फिर ऐसे मामलों के न सामने आने का।